अब हम वेबसाइट कॉंटेंट को एंटेटेंबंट या किसी और जॉन्र से क्यों अलग कर रहे है इसलिए क्योंके जैसे के हमने पहले भी बात की डिजिटल में बहुत सारा कॉंटेंट है और सबसे बड़ा जो प्लाटफॉर्म डिजिटल पे या जो वेबसाइट है वो हमारे इंटरनेट या वेबसाइट होती है अब internet पे मुख्तिलिफ किसम की sites होती हैं, कुछ portals होते हैं, कुछ websites होती हैं, कुछ और किसम के e-learning centers होते हैं तो जो सबसे ज़्यादा जो internet पे जो products available हैं, वो है website और वो entertainment websites तो जो entertainment websites हैं, उनकी popularity भी बहुत ज़्यादा है, और वो available भी बहुत ज़्यादा है, उनसे interaction भी बहुत ज़्यादा होता है जिसकी वज़ा से जो हम जब online freelance jobs के बारे में बात करते हैं या सोचते हैं, तो हमें अंदाजा होता है कि सबसे ज़्यादा इसकी demand है तो शायद इसी area में जिस तरह हम लिखेंगे, इन websites को इस्तवाल करेंगे, उसकी demand ज़्यादा है ये जो entertainment websites हैं, ये obviously जातर English में हैं, मगर काफी आपको उर्दू में भी नज़र आती हैं जैसे हमारी web है, या urdu.com है, या urdu.point.com है, इस तरह की बहुत सारी ऐसी entertainment websites हैं जो के जहां पर writers की जुरत होती है, वो चाहे उर्दू में लिख रहे हो, चाहे अंग्रेजी में लिख रहे हो हम, because हमने अपने आप को एक global employee के तौर पे train करना है और यही हमारा आपके लिए objective है, तो हम जातर इस वक्त English की बात करेंगे तो if we look at it, web content is textual, visual and oral content that is encountered as part of the user experience on the website यहनी कि जब आप website पे देख रहे होते हो, उस पे तस्वीरें भी होती हैं, videos भी होती हैं, और text भी होता है और आगे जाके जब हम SEO की बात करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि यह text कितना जरूरी होता है और इसको लिखना एक art क्यूं है, जब हम एक website के लिए लिख रहे हैं और खास और पे एक entertaining website के लिए लिख रहे हैं तो ज़रूरी है कि जो भी हम अलफाज इस्तमाल कर रहे हैं, जो हमारा content है, उसमें एक entertainment value हो जानी कि हमने लोगों को entertain करना है, उनको मज़द आना चाहिए हमारी बात पढ़के चाहिए वो हसे चाहिए वो कोई न कोई emotion उससे उजागर हो रहा हो तो जब हम entertainment की बात करते हैं तो सबसे ज़ादा जो website हैं वो fashion पे हैं, music पे हैं, drama पे हैं, जो आपका पूरा entertainment industry है, उसके उपर है तो ये जो industry होती है खास दोर पे entertaining ये बड़ी colorful सी होती है, exciting होती है, आजकल के हिसाब से होती है आपका जो happy emotion होता है ना, खुशी का जो emotion होता है, जो आपकी feelings होती है, कि हाँ जी बड़ा मज़ा आ रहा है, ये पढ़के आप relax करना चाहते हैं, एक अच्छा time गजारना चाहते हैं तो लोग इन website पर जाते हैं, तो जब इन website के लिए हम लिखते हैं, तो हमें जरूरी है, कि हम इन बातों का ख्याल रखें, कि हमारा जो text है, वो colorful भी हो, exciting भी हो, मज़िदार भी हो, उसमें कोई चुटकले भी हो, उसमें कोई मज़ी की languages भी चल रही हो तो अगर हम लिखने के तरीके पर आएं, तो हम देखते हैं, कि we absolutely have to make sure के original content है, आजकर बड़ी एक आदत है कि जी इसका चुराया, उसका चुराया, उसकी खिचड़ी बनाई और अपना बना दिया, उसकी value है, मगर मैं आपको बताऊं, इतनी नहीं है, जितनी की original value है, आप किस के लिए लिख रहे हैं, ये जानना भी बहुत जरूरी है, कौन पढ़ रहा है आपको, आपके website पे किस तरह के लोग आते हैं, खवातीन आती हैं, बच्चे आते हैं, बुजर्ग आते हैं, ऐसे लोग आते हैं, जो ड्रामे में इंटरिस्टेड हैं, तो जो भी website आपकी ह हैं, उसके हिसाब से आपको लिखना पड़ता है, यूजरी हम जब लिखना शुरू करते हैं, तो हम करते हैं इसको inverted pyramid, यानि कि पहले हम general बातें करते हैं, फिर हम specificity की तरफ जाते हैं, ऐसे क्यों है, इसलिए है, क्योंकि सबसे पहले हमने audience की attention grab करनी है, और सबसे ज्यादा लोगों की attention grab करनी है, तो जब हमने सबसे ज्यादा लोग लाने हैं, तो हमें ऐसी बातें करनी हैं, जो बहुत सारे लोगों को appeal करेगी, तो हम generic सी बातें करते हैं, फिर जो उनको full information generically मिल जाती है, जो main crux होता है, वो पता चल जाता है, फिर details के लिए अगर उनका जी चाहे तो वो नीचे scroll करें, नहीं करें, वो उनकी मर्जी है, मगर उनको शुरू में हम बता देते हैं कि वो क्या है, ताकि ऐसा ना हो कि वो बोर होके आगे बढ़ जाए, बलके थोड़ी तेर तो रहे ना आपके website पे, कुछ तो आपका पढ़े हैं, जो आपने लिखा है, तो attention span लोगों की नहीं है, बहुत लंबी-लंबी बाते नहीं पढ़ते हैं, ना internet पे जो screen का जो behavior होता है, आए और आख का और screen का, उसमें आप बहुत लंबी-लंबी text जो है ना वो पढ़ना मुश्किल हो जाता है, आप पढ़ते नहीं, अंटेल ऐसा आप उस को किताब की तरह kind आप उस तरह उन को इस्तमाल कर रहे हैं लिए आम आप जो आम जबान इस्तमाल हो रही हैा असान जबान जो ही इस हमारी भी यहां पर कोशिश यह होती है जहाम लव्साम करें coû Qawi varam किसम के लव्ज ना हो ऐसे लवज हों जो सब को समझ आ जा जाएं और यही चीज जो है आपने लिखते वक्त करनी है casual language जो है वो इस्तमाल करनी है it has to be fun and entertaining layering web content यानि के बहुत सारी जो हैना layers होने चाहिए अगर आपने पहले एक बात की है तो फिर आप एक और बात करें फिर आप एक और बात करें ताके interest जो है ना वो होता रहे तो simple भी रखना और interesting भी रखना है ये एक challenge है मगर मज़ा आता है लिखते वक्त leave them wanting for more यानि के पूरी बात में एक चुटकला छोड़ दें के यार ये वापस जरूर आए आपके पास आपने कहा कि जी फवाद खान एक नई फिल्म बना रहा है पूरी खबर कल पता चलेगी तो अब आप अपने टीजर दे दिया और फिर बाकी खबर के लिए उनको कल आना पड़ेगा या धोड़ी देर बाद आना पड़ेगा कि जी पूरी खबर क्या है तो इसी तरह आप आ वदू का वर्जिन भी है इनके पास ये इंग्लिश वर्जिन भी है उपर उन्होंने दियावा है सबसे पहले जो तस्वीरे हमारे पास हैं वो उनके एक आर्टिकल की है और अगर हम नीचे स्क्रोल करें यानि कि जी उन्होने कहा कि जो पाकिसानी ड्रामे हैं उनके बारे में ये पूरा आर्टिकल है तो अभीसिर जो हैडलाइन है ये अतनी मजे की लिखी भी है कि बंदे का जी चायता है कि आगे पढ़े कि नौने क्या लग्खा वाऊ अगर आगे देखें तो फिर उन्हों ने पूरा explain किया है कि वो entertainment में कर क्या रहें तो इस वेरी engaging content तो हम अगर खुद कोशिश करें कुछ लिखने की तो हमने topic पहले से choose किया है the 10 steps to creating your feel good wardrobe यानि कि अब आपने उनसे काया कि 10 steps में हम आपको बताएंगे कि आप जो कपड़े पहनते हैं ऐसे कपड़े कैसे पहने कि आप you feel good in them तो सबसे पहले हमने कहा कि जी clothes define you and make a statement about who you are but at the same time also have an effect on your mood below we share 10 steps for a great mood with feel good wardrobe choices अब यह पहला step जो है अब इसकी headline हम देते हैं तो जो पहला step है वो हम कहते हैं कि feel good wardrobe के लिए glitter ठीके जी अब हमने कहा के glitter is key to making you feel good so use lot of glitter in clothes and we guarantee you will feel amazing so इसी तरहां हम यह जो पूरा content है यह describe करते चले जाते हैं कि जी हम दूसरे पे और जादा ideas देंगे फिर और जादा ideas देंगे as you saw they are short sentences they are not very long हम casual इस्तमाल कररें language और simple इस्तमाल कररें और एकदम से हम to the point चले जाते हैं I hope that you write a lot of entertainment website content and have fun while you do it thank you